आज पूरे देश भर में किसानों को लेकर जो केंद्र सरकार ने तीन बिल पारित किए हैं, उनको लेकर लगातार किसान धरने पे बैठे हैं। इस कड़कड़ाती ठंड में वो अपना घर बार छोड़कर लाखों की तादाद में सड़कों पर अपना समय निकाल रहे हैं और सरकार से लगातार यही मांग कर रहे हैं कि ये बिल जो हैं वो वापस लिए जाए। तो हम रामदयाल जी से जानेंगे कि ये भी एक किसान हैं और जागरूक किसान हैं, पढ़े लिखे हैं, तो ये इस बिल को किस नज़रिए से देखते हैं और सरकार और किसानों के बीच जो ये मतभेद है ये किस तरह से मिट सकता है, इसके लिए इनसे सीधी बात करते हैं और जानते हैं कि ये बिल जो है वो किसानों के लिए कितना लाभदायक है या नुकसानदेह है, या सरकार को क्या निर्णय लेना चाहिए जिससे कि ये बिल भी बना रहे या नहीं बना रहे, इसके बारे में पूर्ण रूप से ये हमें जानकारी देंगे श्रीमान रामदयाल जी राजपुरोहित।
j1 चैनल का आभार। मैं एक किसान रामदयाल सिंह राजपुरोहित। आपका प्रश्न है, इससे किसानों और राज्य केंद्र सरकार के बीच में किस प्रकार से जो है तालमेल बन पाएगा, किस प्रकार से सुलह हो पाएगी, और मैं मेरे नज़रिए से इस कृषि बिल को किस प्रकार से देखता हूँ, तो मैं आपको दो टूक शब्दों में बता दूँ। चूँकि अब इस मुद्दे का राजनीतिकरण हो गया है और मैं किसी राजनीतिक पार्टी से बिलोंग नहीं करता, मैं किसान हूँ और किसान हित की बात करूँगा। आज जो कांग्रेस पार्टी, तथाकथित कांग्रेस पार्टी, इस कृषि विधेयक, कृषि बिल का जो विरोध कर रही है और अन्य संगठनों के साथ दिल्ली में काफ़ी समय से धरने पर बैठे हैं और किसान हित की बात करते हैं, उसी कांग्रेस पार्टी ने मनमोहन सिंह जी की सरकार के समय इसका मसौदा तैयार किया, कृषि बिल यही लेके आए, उसकी ड्राफ्टिंग भी इन्होंने की और उस समय ये इस कृषि बिल के फायदे गिनाते नहीं थकते थे। उनके राष्ट्रीय नेता, उनके पार्टी के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उन सारे लोगों के कई वीडियोज भी जारी हुए हैं। वो वीडियो आज भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। ये बड़ी जो है वो बेबाकी के साथ इसके गुणगान करते थे। आज वही कांग्रेस पार्टी तुष्टिकरण की राजनीति के चलते सैकड़ों लोगों को धरने पर लेकर के बैठे हैं इस ठंड में और उनको एक तरह से गुमराह किया जा रहा है। बाकी ऐसा कुछ नहीं है। जहाँ तक मेरा मानना है, अगर वाकई किसानों का भला करना चाहते हैं, भले ही वो भारतीय जनता पार्टी है अथवा कांग्रेस है, मैं दोनों से निवेदन करना चाहूँगा, जिस प्रकार से अपनी वस्तुओं को उद्योग जगत, व्यापारी लोग अपनी एमआरपी तय करके उन उत्पादों को बाजार में बेच रहे हैं, मगर ऐसा किसान के साथ नहीं है। किसान अपने जिन्स तैयार करता है खून पसीना एक करके, मगर उसको ये अधिकार नहीं दिया गया है कि वो अपनी फसल की, अपने क्रॉप्स की, अपने जिन्स की, अपने उत्पाद की कीमत खुद तय करे। मंडियों में, बाजारों में आज भी उसकी कीमत व्यापारी लोग लगाते हैं और उसको मजबूर होकर के आर्थिक सहायता, मदद वगैरह नहीं मिलने की वजह से उसको मजबूर होकर उनकी शर्तों पर फसल बेचनी पड़ती है। तो मैं सरकारों से ये चाहूँगा कि जिस तरह से अन्य उत्पादों पर कंपनियां, उद्योगपति, व्यापारी लोग अपनी एमआरपी तय करते हैं, उसी प्रकार से किसानों को अधिकार दिया जाए, एमएसपी की जगह एमआरपी हो। एक्चुअली झंझट एमएसपी और एमआरपी का है। जिस दिन ये अधिकार किसानों को एमआरपी का मिल जाएगा, सारा झंझट ही खत्म हो जाएगा। मैक्सिमम सपोर्ट प्राइस नहीं होकर के मैक्सिमम रिटेल प्राइस जो है, जो अधिकार है, जिससे अन्य उत्पादों पर होता है, वही अधिकार, वही राइट्स किसानों को अपने जिन्स के लिए मिलना चाहिए। धन्यवाद।
मैं एक बात आपसे और पूछना चाहूँगा कि जैसे वर्तमान में ये तीन बिल हैं और किसानों को अभी भी इन तीनों बार बिलों के बारे में पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं है, जैसा कि अभी आपने फरमाया था।
जी जी जी।
तो आपसे मैं ये गुजारिश करूँगा कि आप इन तीनों बिलों के बारे में जो कुछ भी आपके पास है वो हमें बताएँ, ताकि लोगों को पता चले कि ये बिल किस प्रकार से बने हैं और इनसे क्या फ़ायदा और क्या नुकसान है।
सरकार की जब कभी भी कोई नीतियाँ बनती है जनहित में, चाहे वो कृषि उत्पाद को लेकर के है, उद्योग व्यापार जगत को लेकर के है, शिक्षा चिकित्सा अवेयरनेस, किसी भी क्षेत्र को है, जो सरकार नीतियाँ बनाती है, सबसे पहले तो सरकार का ये दायित्व होना चाहिए उन नीतियों को इम्प्लीमेंट करने से पहले, उनको उपयोग में लाने से पहले आम जन तक उन नीतियों को सरकारी सिस्टम अथवा एनजीओज वगैरह के माध्यम से प्रत्येक व्यक्ति तक उनका जो है लाभ है, नफ़ा है, नुकसान है, किस तरह से उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, ये सारी चीज़ें जनता तक आसानी से पहुंचनी चाहिए। अभी हाल ही में जो ये एनआरसी वगैरह का मुद्दा चल रहा था, उस पर लोगों को ज्ञान नहीं होने की वजह से कई प्रकार के जो अज्ञानी लोग थे वो उन संगठनों के साथ जाकर के खड़े हो गए, जबकि एनआरसी से किसी प्रकार का राष्ट्र को कोई नुकसान नहीं होना था। इसी प्रकार से कृषि बिल से किसी भी प्रकार का किसान का कोई नुकसान नहीं है, किसान संपूर्ण रूप से आज़ाद हो जाएगा। आज हरियाणा पंजाब के कई किसान जो है वो आड़तियों के और जो बड़े-बड़े माफिया और गिरोह हैं उनकी गिरफ्त में है। एक बहुत बड़ा जमींदार है, एक कमीज सिलवानी उसके हाथ में नहीं है, उसको एक कमीज भी सिलवानी है, गाड़ी में पेट्रोल डलवाना, अपनी बच्ची की शादी करनी है, जो कुछ भी करना है आड़तीय के मार्फत ही वो कार्य हो पाता है। वो एक तरह से उनके पास वो मॉर्गेज है, वो गिरवी पड़े हैं। उनकी जितनी भी जिन्स, जितना भी उत्पाद होता है रबी और खरीफ के खलियानों का, वो को पूरा का पूरा आड़तिया एजेंट ले जाता है। वो अपनी मर्जी से और अपनी इच्छा से वो भाव तय करते हैं और किसान का कर्जा ज्यों का त्यों बना रहता है। तो मैं ये चाहता हूँ कि पहले तो सरकार जो भी नीतियाँ बनाती है कृषि जगत को लेकर के या कृषि उत्पादों के उत्पाद बढ़ोतरी के लिए, उनकी जो जानकारी है वो आम जन तक सरकारी सिस्टम से संभव हो तो ठीक है, नहीं हो तो एनजीओ वगैरह के माध्यम से वो नीतियाँ स्पष्ट होनी चाहिए ताकि भविष्य में इस प्रकार के कोई विरोध और जनता का जो है वो नहीं झेलना पड़े, सरकार को विरोध नहीं झेलना पड़े, किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं हो, किसी प्रकार की कोई गलतफहमियाँ पैदा नहीं हो। आज ये कृषि बिल जो है वो एक तरह से किसान को स्वतंत्र कर रहा है, किसान को आर्थिक आज़ादी दिलवा रहा है, किसान अपना उत्पाद हिंदुस्तान की किसी भी मंडी में कहीं भी ले जा करके वो उसको बेच सकता है, वो किसी का गुलाम नहीं है। मगर इन चीज़ों को किसानों को समझाने की आवश्यकता है। सरकार को चाहिए कि वो जो है सरल सहज तरीके से किसानों तक ये बात अपनी पहुँचाए। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद रामदयाल जी।